क्या सोच रहे हो मित्रों क्या मुख लेके जाओगे अपने प्रजाजनों के सम्मुख जब वो पूछेंगे कि सुएंबर में क्या हुआ तो ये गाथा बताओगे कि हम महावली एक धनुष तक न उठा सके और हमारी नाक के नीचे से भिक्षा पे जीवन द्यतित करने वाला एक ब्राह्मन पांचाली को लेके चला गया अगर पांचाली हमारी न हुई तो किसी की नहीं होगी हम उस ब्राह्मन का वद कर देंगे मुझे अनुभाफ हो रहा है कि शीक रही है यां कुछ अशुप घटेत होने वाला है अशुप तो घटेत हो चुका है मित्र एक साधारन ब्राह्मन हम चत्रियों के माते पे कलंग लगा गया और मैं ऐसा नहीं होने दे सकता कर्दा आप भी नहीं मैं कुछ अलोचित मत कर बैठना स्मरन रहे कि इस प्रामण युवक्त ने परीक्षा में सपल होकर दुरापती का वरण किया कैसे भूल जाओं अपना अप्मान हस्थनापूर का मन तुमारा अप्मान चलो चत्रियों हो तो अपने माते का कलंग चलो चत्रियों हो उत्रियों हो तो अपने मान तूमान है खिर नोंपना! खिर जोग से जाता शीर, पांचाली को यहां से सुरक्षित ले जाईए। मैं भी योद्खर सकती हूँ। मुझे तुमारी शम्ता पर संधे नहीं है पांचाली। परन्तु तुम्हें भी अपने वर्ग की योग्यता पर संधे नहीं होना चाहिए। जब तक मेरी बुझाओं में पांचलाने की शक्ति और छाती पर घाउचाने की शम्ता। तुम्हें अस्तर उठाने के आविशक्ता नहीं पड़ेगी। अंगराज, नियती सबको दूसरा अवसर नहीं देती। परन्तु तुम्हें दूसरा अवसर मिला है। चैन करने में भूल मत कर बैठना। युद्धा का मन सदा युद्ध करने को ललायत रहता है। परन्तु जैसे मैंने जरासंद से कहा था। युद्धा वही होता है। जो जब तक हो सके युद्ध को टाले। आपने एक और बात कही थी वासुदेर। कि हम सब नियती से बंदे हैं। तो युद्ध होना है तो होगा। हाँ। कारण अवश्य भिन हो सकते हैं। कभी तारण। तो कभी शंका का निवाद। कैसी शंका अंगराज। आप तो मेरा मन पढ़ सकते हैं न वासुदेर। तो बताईए। कि जो मेरे मन में चल रहा है। क्या वो सत्य है। सत्य तो कुछ भी हो सकता है अंगराज। पस उसे सिद्ध करने के लिए प्रमाण की आवशक्ता होती है। और तुम्हारे शंका का निवारन अकेवल एक ही मार्ग है। तो प्रमाण के लिए ही युद्ध होगा। जिस प्रकार हर मनुष्य एक दूसरे से भिन होता है। उसी प्रकार हर धनुर्धारी के बाणों की चाल भी एक दूसरे से भिन होती है। हम सब नियती से बंधे। युद्ध होना है तो होगा। हाँ, कारण अवश्य भिन हो सकता है। कभी तारण, कभी शंका का निवारन। कारण, कारण, कारण! कारण, कारण, क्मार्ण, कारण, कारण, व्रॉद्ध धनुर्ध प्रेकर जोगा प्रेकरमानी की प्रेकरवारे झांग! प्रेकर प्रेकरमानी की बारे जब कर फिर रहे झांग! त्वागत है, अंगराज कर्न, त्वागत है. त्वागत है. यह जो कि बुके हो दड़े भूके हो बरह्मा अभी है ब्रेक्स्टु काड़ रहे है अरे हां, तुम्हें देखकर, मुझे एक मूर्क कास्मर होता है वो भी, भूजन के लिए सदेव, या कुल रहता था अरे महागाय भ्रमड, बालों को पर क्यों परहार कर रहे हैं आओ, मुठ पर परहार कर, आओ इस यह भुषर को में को बसे प्रतिक्शा करनाता आओ, इस यदस्ताँ है कि आप पुद्ध कि या तुम सच में ब्रामन हो वी सोच लो गभी-गभी असत्य वचंका बहुत थारी मुल्य चुकाना पड़ सकता है अंगराज जो तुमेवानी से नहीं थनुष्ट से काम लो अन्यथा यही तुम्हारे अंतिम शब्सत होंगे अंगरावा यही ब्रामन प्रामन थे अंगराद कि अंगरे अंगरे उनुष्टार दूदियों है यह प्रहों प्यारी बडियों आप कया रहा है मेरे उतरेक्ता ते वली की युदाए को इतना चपल है अरचों हुआ है बांडव लाख्षाग रह से चीवेट पच्छ निकले अर्दावत, माता कुन दीपी सुरक्षे थे मैं समझ गया हूँ कि तुमें एक महान जोदा हो, ब्रामर्ण और मैं ये भी जानता हूँ कि तुमें इस जोद की अखांशा है सुएंबर में विजे की अखांशा से भी कईया देखे और अखांशा मेरी भी यही है कि ऐसे ही एक वीर से अपना अधूरा द्वन्द पूर करूगा परन तु वो अधूरा द्वन्द युद भूमी में पूर होगा किसी अभिमानी के सुएंबर में नहीं जंका का निवारन हो गया अब इस युद का कोई कारण शेश नहीं मैं तुम्हारे उजवल भविष्य की कामना करते हुए इस युद को यहीं समाप्स करता हूँ जाओ ग्रामबंद पुत्र तुम्हारी माता तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हो कि में अगारी में जातीक्षा कर फारीं कि मीम लेज़। कि मैठर। यह यह तwendर यह समाप्स कर अइब हो मेत्र विजेता को अपनी स्वेंबरा आदर से ले जाने दो मितर नहीं मितर हमें नहीं होता ये परामेन अपने अपहार का अधिकारी है जाने दो इसे जाने दो आदर संत्यम दो दो दशकम धर्मलब शनम दशकम धर्मलब शनम माधा कुंति और पांडव जीवे थे मेरे मन से एक बोच उतर गया अन्यता लाक्षाग्रह की वो अपने मेरे मन को सदेव जलाती रहती इसलिए आप पांडवों की मृत्यू की सूचना से व्यथित नहीं थे क्योंकि आपको सब कुछ ग्याद था यदि ग्याद ना भी होता तो भी व्यथित होने का कोई कारण नहीं था कर अब तो सत्यस्युखारिय केशव अब समझ आया आपका वो कथन कि एक खेल प्रारम होने जा रहा है वो खेल जिसका मैं भी एक पात्र हूँ अब समझ में आया कि आपने मुझे सुवेंबर में भाग ना लेनी की मंत्रणा क्यों दी अब समझ आया कि कर्म की हूँकार भरने वाले क्रिश्न उठ समय क्यों मौन रहे जब चर्म के कारणा हरी सभा में मेरा उपहा सोड़ाया कहा अर्चुन के लिए हिना नटवर क्यों क्यों कि आपने ऐसा कि अब अर्चुन को सुवेंबर में जेताने के लिए इसलिए आपने अर्चुन के पक्ष में हो ताकि वो पंचाली का फंद कर सके अर्चुन के लिए इतना जुकात क्यों हूँ उसके लिए मेरा अपान क्यों इतना बड़ा खेल क्यों इतना पक्षपात क्यों क्यों वासुदेव क्या तुम ये कह रहे हो कि मैं पक्षपाती हूँ मित्र क्यों क्या आप नहीं है नहीं कर मैं अर्जुन के उतना ही पक्ष में हूँ जितना तुम्हारे पक्ष में सत्य कहूं तो मैं सब के पक्ष में हूँ और किसी के पक्ष में भी नहीं ये तो कर्ता पर निर्भर करता है कि वो कौन सा पक्ष चुनता है मित्र अब कुछ भी कहें परन्तु मुझे क्यात है कि ये खेल आपी नेर अचा है ठीक यदि तुम ऐसा मानते हैं तो क्या ये नहीं जानना चाहोगे कि मैंने ये सब कैसे किया नहीं मैं केवल ये जानना चाहूँगा कि आपने ये क्यों किया प्रश्ण बड़ा विकट है कर यदि विस्तार से इसका उत्तर दिया तो सुनने में तुम्हारा जीवन छोटा पड़ जाएगा परन्तु तुम्हारे शंका के निवारन के लिए मैं ऐसे संक्षित में बताता हूँ एक महा चक्रवात आने को है कर ऐसा विक्राल चक्रवात जिससे कोई भी सुरक्षित नहीं रह पाएगा मैं आजी ना तेरे बिन ना मैं मर जाना तेरे बिन ना अवना कत दी तेरी जिंदगी साथिया मेरे तेरे बिना ना मैना जीना, तेरे बिना मैं मर जाना, तेरे बिना, ना ओलना सकती, मेरी जिंदगी, साक्षिया मेरे तेरे बिना, ना मैना जीना, तुझ जासा जी है मेरा है तो, तुझ जान से कुछारा है तो, तुझ जान से कुछारा है तो, तुझ जान से कुछारा है तो, तुझ जान जैसा प्रिया मेरा है तू